हेलो दोस्तों, आज हम कवर करेंगे दिल्ली वोमेन्स और गुजरात वोमेन्स का बीच जो टी ट्वेंटी मुकाबला होगा कल सात सात बजे इंडियन समय अनुसार साढ़े सात बजे जो मुकाबला होगा वो कैसा मुकाबला होगा, क्या बैटिंग फर्स्ट करने वाले जीतेगा ये मैच या बैटिंग सेकंड करने वाले, हाई स्कोर कितना बन सकता है, लो स्कोर कितना बन सकता है, आपस में हेड टू हेड मुकाबले कितने खेले हैं, कौन सा टीम जीते हैं और कौन सा टीम हारे हैं, क्या बैटिंग पिच है, अगर बैटिंग पिच है तो कौन सा बैट्समैन को अपनी टीम में शामिल करना चाहिए और कौन सा बैट्समैन को कैप्टन और वाइस कैप्टन देना चाहिए, डर्म कार्ड यूनिक बैट्समैन के रूप में कौन रहेगा, कौन सा बैट्समैन है जो आज फ्लॉप्स होगा, कौन सा बैट्समैन है यूनिक होगा और जिनका सिलेक्शन परसेंट लो है उन बैट्समैन को अच्छे खासे चलने का उम्मीद लगा सकते हैं और जिनका सिलेक्शन परसेंट काफ़ी हाई है वो बैट्समैन फ्लॉप्स होने की कगार पर आज पहुंच चुके हैं। ऐसा बैट्समैन के बारे में बताऊंगा और यूनिक बैट्समैन के बारे में बताऊंगा। सेफ कैप्टन और वाइस कैप्टन बैट्समैन में देना सही रहेगा या ऑलराउंडर में, ये भी बताएंगे। और अगर आपको बैलेंस पिच रहेगा तो कौन सा ऑलराउंडर सेफ रहेगा और कौन सा ऑलराउंडर रिक्सी रहेगा, कौन सा ऑलराउंडर को अपनी टीम में शामिल करना चाहिए और कौन सा ऑलराउंडर को बाहर करना चाहिए, रिक्सी ऑलराउंडर के रूम में कौन रहेगा, सेफ ऑलराउंडर के रूम में कौन रहेगा, ऑलराउंडर में कैप्टन और वाइस कैप्टन देना सही रहेगा या नहीं, ये भी बताएंगे। अगर आप लोग बॉलिंग को फेवर में टीम बनाना चाहते हैं तो अपनी टीम में बॉलर को लेना चाहते हैं तो कितने बॉलर को लें और कौन सा बॉलर विकेट निकालेगा और कौन सा बॉलर फ्लॉप्स हो सकता है, ये भी बताएंगे। चलिए आपको ज़्यादा समय ना लेते हुए विकेट कीपर सेक्शन से बात करते हैं। विकेट कीपर सेक्शन से सबसे पहले देखिए यहाँ पर यूपी वोमेन्स की यानी गुजरात वोमेन्स की जो विकेट कीपर है वो है बी मनी। गुजरात वोमेन्स का जो विकेट कीपर है वे है we money. ये एक लौती विकेट कीपर है और एक ऐसा बैट्समैन है जो कि विकेट कीपर के साथ साथ और बैटिंग से भी पॉइंट देती है और ये किसी भी टीम के अगेंस्ट अच्छे खासे परफॉर्म कर देगा। आपस में दिल्ली वोमेन्स और गुजरात वोमेन्स तीन मुकाबले खेले हैं। तीन मुकाबले में से ये एक मुकाबले ये जो है गुजरात वोमेन जीते हैं, एक मुकाबले जो दो मुकाबले दिल्ली वोमेन जीते हैं। और जीतने का चांस दिल्ली वोमेन्स की थोड़ा ज़्यादा है, क्योंकि दिल्ली वोमेन्स में जो है अच्छे खासे बैट्समैन है, अच्छे खासे बॉलर है, अच्छे खासे ऑलराउंडर है। लेकिन गुजरात वोमेन्स में ना तो बैट्समैन है अच्छे, ना तो बॉलर है। दो चार गिने चुने बैट्समैन है, दो चार गिने चुने बॉलर है। उसी में से आपको चूज करना है, उसी में से अपनी टीम में शामिल करना है, उसी में से आपको कैप्टन और वाइस कैप्टन बनाना है। तो सेफ पिक रहेगा विकेट कीपर सेक्शन से वी मनी, चाहे आप हेड टू हेड लीग खेलते हो या स्मॉल लीग खेलते हो, जीएल खेलते हो, मेगा जीएल खेलते हो, जीएल का रिक्सी टीम बनाते हो, किसी भी प्रकार का आप टीम बनाते हैं तो बी मनी को अपने टीम में जरूर शामिल कीजिएगा, क्योंकि इन्हें चलने का उम्मीद 99% रहता है। एक आध परसेंट मैच ऐसा होता है जिसमें ये फ्लॉप्स हो जाती है। दूसरे बैट्समैन में आ जाते हैं एल नोमी भाई, ये दिल्ली की तरफ से ओपनर है, अच्छे खासे रिसेंट के मैच में काफ़ी प्रदर्शन कर रहे हैं। एस वर्मा का रिकॉर्ड ठीक ठाक है। एल लुइट का भाई, एल लुइट के खासियत मैं बता देता हूँ, रिसेंट के मैच में दो मुकाबले में अच्छे खासे प्रदर्शन की है, लेकिन इस टीम का अगेंस्ट खास प्रदर्शन नहीं कर रहा है। यहाँ पर देखिए इसे ग्राउंड एस वर्मा को सूट करता है, लेकिन हेड टू हेड मुकाबले सूट नहीं करता है, ये भी ध्यान आप लोग को देना है। यूनिक में एल जलन दो पाँच मुकाबले में तीन मुकाबले में फ्लॉप्स हुई है, दो मुकाबले में शतक जमाई है, अच्छे खासे प्रदर्शन अच्छे खासे फॉर्म में हैं। इन तीन विकेट कीपर में से आप चार विकेट कीपर में से आप दो तीन जो लेना चाहते हैं ले सकते हैं अपने हिसाब से। चारों का विकेट कीपर बैट्समैन काफ़ी शानदार है, चारों में से आप लोग किसी एक को ट्राई कर लीजिएगा। अब मैं बात कर लेते हैं ऑलराउंडर सेक्शन में। ऑलराउंडर सेक्शन में आने से पहले मैं आप लोग को पिच रिपोर्ट बता देते हैं। पिच रिपोर्ट जो है बैटिंग पिच है, गुड पर स्पिनर है। यहाँ पर एवरेज स्कोर एक सौ उनसठ है। वेन्यू अरुण जेटली स्टेडियम जो कि दिल्ली में खेला जाएगा। अरुण जेटली स्टेडियम दिल्ली की बात करें तो यहाँ पर हाई स्कोर 220 बने हैं, लो स्कोर के बात करें तो 100 पर ऑल आउट हो चुके हैं। आपस में हेड टू हेड मुकाबले जो है तेरह मुकाबले खेले गए हैं। इस ग्राउंड पर तेरह मुकाबले हुए हैं। तेरह मुकाबले में से जो बैटिंग फर्स्ट किए हैं वो चार मुकाबले जीते हैं, जो बैटिंग सेकंड किए हैं वो नौ मुकाबले जीती है। कहीं ना कहीं बैटिंग सेकंड करना थोड़ा हेल्पफुल ग्राउंड करता है, मदद सूट करता है थोड़ा सेकंड इनिंग में बैटिंग करने वाले को। और जो टीम टॉस जीतेगा वो बॉलिंग करने का फैसला लेगा या तो बैटिंग करने का कम उम्मीद रहता है फैसला लेगा। लेकिन जो भी टीम जीतेगा अगर उन्हें बॉलिंग मिलेगा तो बॉलिंग तो ले लेगा, अगर बॉलिंग नहीं मिलेगा तो तब भी वो चाहेगा बॉलिंग का फेवर में टीम बनाने का। चलिए आपको विकेट कीपर सेक्शन से बता दिए हैं, बैट्समैन में बता दिए हैं। एम केन भाई इस टीम का अगेंस्ट पांच मुकाबले खेले हैं, पांच मुकाबले में से नौ विकेट निकाली है। काफ़ी अच्छे खासे प्रदर्शन है, अच्छे खासे ऑलराउंडर है। एक ग्लैंडर रिसेंट के मैच में खास प्रदर्शन नहीं कर रही है, लेकिन इस टीम का अगेंस्ट जब जब मैच हुई है एक विकेट दो विकेट निकाल के जा रही है। ए एस पर इस टीम का अगेंस्ट खेली नहीं है, लेकिन रिसेंट के मैच काफ़ी ज़बरदस्त है। तीन नंबर में बैटिंग ऑर्डर आती है, काफ़ी अच्छे खासे हैं। एम जॉक्सन जो है रिसेंट के मैच काफ़ी ज़बरदस्त है, अच्छे खासे प्रदर्शन करते हैं। इनके अंदर काबिलियत ये होती है कि विकेट नहीं मिलती है, नहीं मिलती है, जब विकेट मिलती है तीन तीन चार चार विकेट निकाल के जाती है। एस्ट्रो अच्छे खासे प्रदर्शन है, ठीक ठाक प्रदर्शन उम्मीद लगा सकते हैं। उसके बाद देखिए के ऑलरेडी अच्छे खासे रिकॉर्ड है, कभी अच्छे खासे प्रदर्शन करती है, कभी फ्लॉप्स होती है। इसके बाद देखिए यहाँ पर पांच ऑलराउंडर है, पांच ऑलराउंडर में से आप लोग किसी ऑलराउंडर को ट्राई कर सकते हैं जिनका लाइनअप में नाम शामिल होगा। अभी फिलहाल के लिए लाइनअप में नाम जिसका शामिल है मैं उसी आधार पर टीम बना दूंगा, क्योंकि उसी आधार पर मैं ग्रैंड लीग का रिस्क टीम बनाता हूं। अगर आप उसी आधार पर safe team head to head team बनाना चाहते हैं तो ध्यानपूर्वक स्टेप बाय स्टेप देखिए, स्टेप बाय स्टेप समझे। एस पांड्या जो है इस टीम का अगेंस्ट दो मुकाबले में एक एक विकेट निकाल के गई है। दिल्ली वुमेन्स की अच्छी खासी बॉलर है। राधा यादव इस टीम का अगेंस्ट एक बार तीन विकेट निकाली है, एक दो विकेट निकाली है, तीन मुकाबले में पांच विकेट निकाल के गई है, अच्छे खासे हैं। टी वन खास को विकेट नहीं मिल रहा है, लेकिन अच्छे खासे एक एक विकेट निकाल सकती है। आर रेड्डी इस टीम के अगेंस्ट का एक विकेट निकाली है, अच्छे खासे प्रदर्शन की है। अब यूपी वुमेन्स के है एम सिंह, जो इन्हें इस टीम का अगेंस्ट मेन बॉलर रहेगा, सेव रहेगा, जो कि एक मुकाबले में चार विकेट निकाली है, अच्छे खासे प्रदर्शन के है। टी वेस्ट का लाइनअप में नाम शामिल है डर्म कार्ड यूनिको का, अच्छे खासे बॉलर है, अच्छे खासे ऑलराउंडर है। एस गले अच्छे खासे डर्म कार्ड यूनिक और बॉलर के रूप में रहे गए। अब ये सात बॉलर में से आप लोग किसी बॉलर को ट्राई कर सकते हैं जिनका लाइनअप में नाम शामिल होगा उनको। क्यों मैं एक्स्ट्रा प्लेयर के बारे में एक्स्ट्रा बॉलर को बता बारे में बता देते हैं, ताकि टॉस होने के बाद बहुत से प्लेयर ऐसे होते हैं जिनका सिलेक्शन परसेंट हाई या लो होता है, उसे अपनी टीम से इग्नोर कर देता है। और कभी काल ऐसे देखने को मिलता है जिसे लाइनअप में नाम शामिल है उसे खेलने का मौका नहीं मिलता है, जिनका लाइनअप में नाम शामिल नहीं है वो उनकी खेलने का मौका मिलते हैं, वो अच्छे खासे प्रदर्शन कर लेती है। देखिए आप लोग यहाँ पर सबसे पहले wicket keeper section V one को अपने टीम में शामिल करना चाहिए। दोनों अच्छे खासे हैं, अनुभवी एक्सपीरियंस है, इसीलिए हैं।
अब बैट्समैन सेक्शन में मैं यहाँ पर तीन एल को लूँगा क्योंकि दो बैट्समैन जो है सेव हो गया, ओपनर है, अच्छे है। एस वर्मा ओपनर है, अच्छे खासे प्रदर्शन करेगा। एल लुट का सिलेक्शन परसेंट काफ़ी हाई है। एन जर्डन को मैं अपनी टीम में फिलहाल के लिए पिक कर रहे हैं। एल लोटी खास प्रदर्शन नहीं करेगा, इस टीम का अगेंस्ट अच्छे खासे फॉर्म में नहीं है, सिलेक्शन परसेंट काफ़ी हाई हो गई है। तीन बॉलर लेने के बाद ओलंडर सेक्शन में एम कन एल गरेंडर को लूँगा, एल करूँगा। इसमें ये चार से पाँच नंबर में उतरेगी, अच्छे खासे प्रदर्शन कर लेती है और रिसेंट के मैच में ठीक ठाक प्रदर्शन किया। ये चार ऑलराउंडर सेव रहेगा। अब वो बॉलर सेक्शन में आते हैं। बॉलर सेक्शन में दो तीन बॉलर जो है यूनिक होगा। पहला है राधा यादव, उसके बाद देखिए यूनिक बॉलर के रूप में रहेगा एम सिंह। एक मुकाबले खेले हैं, चार विकेट निकाली है ठीक ठाक। टी वेस्ट का लाइनअप में नाम शामिल है, इसलिए तीन बॉलर में से तीन एक बॉलर सेव लिए हैं, बाकी बात दो डर्म कार्ड यूनिक बॉलर लिए हैं दोनों टीम से। ओलंडर में चार ओलंडर लिए हैं, चारों का चारों सेव है। और वेस्टमैन में यहाँ पर तीन बैट्समैन लिए हैं, अब एक विकेट कीपर लिए हैं, यानी आठ सात आठ तीन का कॉम्बिनेशन बन गए हैं। मुझे पाँच छः का कॉम्बिनेशन बनाना है, इसलिए एस वर्मा को किसी को ड्रॉप कर कर उसके जगह न्यू प्लेयर को मैं अपनी टीम में जगह देना चाहता हूँ। वो न्यू प्लेयर के रूप में कौन रहेगा ये भी डिसाइड करूँगा। अब यहाँ एम केन और मेका इन दोनों को सिलेक्शन में से किसी एक को रख सकते हैं। ये तीन नंबर में होगा, ये पाँच नंबर में। इसे मैं ड्रॉप कर कर इम्पोर्टेंट जो है बॉलर को मैं अपनी टीम उसके जगह एक बैट्समैन को मैं ट्राई करूँगा। वो नीचे उतरती है फिर भी मैं इसे अपनी टीम में पिक कर रहा हूँ, गुजरात वुमेन्स की है। अब ऑलराउंडर सेक्शन में देखिए, ऑलराउंडर सेक्शन में दिल्ली की तरफ से मैंने एक ड्रॉप की है। अब मैं बॉलर सेक्शन में एक और बॉलर ले लेते हैं जिनका रिकॉर्ड अच्छे खासे हैं। टी वेस्ट एक मैच में अच्छे खासे प्रदर्शन की है, अच्छे खासे विकेट निकाल के जा रही है। या एस पांड्या को मैं तीन बॉलर के साथ साथ एक ऑलराउंडर को और पिक करूंगा जिनका रिकॉर्ड अच्छे खासे हैं, वो अच्छे खासे प्रदर्शन कर सकती है, वो अच्छे खासे विकेट टेकर होना चाहिए। मैं इसे ले आया हूँ। इसे लेने के बाद देखिए सात चार का कॉम्बिनेशन बन गया है। अगर आप लोग पाँच छः के कॉम्बिनेशन बनाना चाहते हैं तो एस राणा भी अच्छे खासे प्रदर्शन करती थी, लेकिन अभी फ़िलहाल के लिए लाइनअप में नाम शामिल नहीं है। के वर्ष अच्छे खासे प्रदर्शन कर लेती थी, टी पटन अच्छे खासे प्रदर्शन करे, इसे मैं अपने टीम में शामिल किया हूँ यूनिक, और इसे खास विकेट नहीं मिला है, लेकिन अगर खेलेगा तो पाँच छः के कॉम्बिनेशन मैं बना दिया हूँ। देखिए मैंने विकेट कीपर सेक्शन से एक लिए हैं, तीन बैट्समैन में लिए हैं, तीन बैट्समैन में से दो बैट्समैन सेव लिया हूँ, एक यूनिक लिया हूँ डर्म कार्ड जिसे आप लोग बोलते हैं। ऑलराउंडर सेक्शन में चार ऑलराउंडर लिया हूँ, चार ऑलराउंडर में से एक ऑलराउंडर लिया हूँ रिक्सी, वो डर्म कार्ड कुल मिलाकर दो हुआ है। बॉलर सेक्शन में मैं एक बॉलर सेव लिया हूँ, दो बॉलर रिक्सी लिया हूँ।
अब नेक्स्ट करता हूँ, कुल मिलाकर मैंने पूरे टीम में टर्म कार्ड बॉलर के रूप में तीन से चार लिए हैं। अब बात कर लेते हैं कैप्टन और वाइस कैप्टन। अगर आप लोग बैटिंग का फेवर में टीम बनाना चाहते हैं तो कैप्टन ये रहेगा, वाइस कैप्टन ये रहेगा, दोनों सेफ टीम कैप्टन और वाइस कैप्टन के लिए रखना। अगर आप लोग बैलेंस पिच के हिसाब से टीम बनाना चाहते हैं तो कैप्टन ये रहेगा, वाइस कैप्टन ये रहेगा, अच्छे खासे हैं। कुछ यूनिक कमज़ोर टीम से बनाना चाहते हैं तो कैप्टन इसे दीजिएगा, वाइस कैप्टन के रूप में राधा यादव या एम सिंह को ट्राई कर सकते हैं, अच्छे खासे हैं। मैं बैटिंग का फेवर में टीम बनाना चाहता हूं, कैप्टन इसे दिया हूं क्योंकि सिलेक्शन परसेंट कैप्टनसी कम है, इसे मैं कैप्टन दिया हूं, वाइस कैप्टन एल नटन को दिया हूं। और मैं बैटिंग का फेवर में टीम बनाया हूं इसलिए कैप्टन मैं उसे दिया हूं, या तो मैं वाइस कैप्टन इसे दूंगा। एन जॉक्सन कैप्टन थोड़ा रिक्स दिया हूं, वाइस कैप्टन मैं इसे दूंगा, सिलेक्शन परसेंट कम है। सेव टीम करता हूं, सेव टीम करने के बाद देखिए मेरा टीम का परव्यू किस तरह से रहता है। फिलहाल के लिए मेरा टीम का परव्यू इस तरह से रहेगा। देखिए इस तरह से मेरा टीम का परव्यू अभी के लिए रहेगा। ये जो है मेरा ग्रैंड लीग का आज सेफ टीम बनाया है और मैं ग्रैंड लीग का रिक्सी टीम बनाता हूँ। टॉस होने के बाद अगर कोई भी बॉलर चेंज होगा या बैट्समैन चेंज होगा तो मैं अपने हिसाब से चेंज कर सकता हूँ। आज का वीडियो में सिर्फ इतना ही। अगर वीडियो पसंद आए चैनल को लाइक और सब्सक्राइब करना। फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो। जय हिंद दोस्तों।